सेट विद्या मंदिर इंग्लिस हाई स्कूल सेवी यसी वसाई मैं सुनील कुमारत्र पाठी प्री शात्रूं आज हम विशय हिंदी पाठ पंद्रह नौकर के अंतरगत भागदो का अध्यान और अध्यापन करने चल रहे हैं जिसमें है पाठ की व्याख्या तो आईए बच्चों पाठ का नाम है नौकर हम इस गध्यांस का सुधता से उचार्ण करते हैं और इसकी व्याख्या की तरफ हम अपना ध्याना करसित करते हैं आस्रम में गाधी कई ऐसे काम भी करते थे जिन्हें आम तोर पर नौकर चाकर करते हैं जिस जमाने में वह वैरिष्टरी से हजारों रुपए कमाते थे उस समय भी वह प्रति दिन सुबह अपने हाथ से चक्की पर आटा पीसा करते थे चक्की चलाने में कस्तूरबा और उनके लड़के भी हांत बटाते थे इस प्रकार घर में रोटी बनाने के लिए महीन या मोटा आटा वह खुद पीस लेते थे शाबर्मती आश्रम में भी गाधी ने पिशाई का काम जारी रखा वह चक्की को ठीक करने में कभी कभी घंटों मेहनत करते थे एक बार एक कारे करता ने कहा कि आश्रम में आटा कम पड़ गया है आटा पिस्वाने में हाथ बटाने के लिए गाधी फोरण उठ खड़े हुए तो बच्चों देखा इस गध्यांस में कि गाधी जी अपने कारिये को स्वयम करते थे वह किसी के उपर निर्भर नहीं रहते थे उन्हें अपने काम करने में किसी भी प्रकार की सर्मिंदिगी का एहसास नहीं होता था अब देखिए अगला गध्यांस गया हुँ पीषने से पहले उसे बीन कर साफ करने पर वह जोड़ देते थे कहने का तरिवा कि ग्यहूं पीसने से पहले वैवस की उस ग्यहूं में जो कच्ड़े होते थे उसको साफ करते थे हर्थात्वे स्वक्षता से कारी करते थे कौपीन धारी इस महान व्यक्ति को अनाज वीनते देखकर उनसे मिलने वाले लोग हैरान में हैरत में पड़ जाते थे बाहरी लोगों के सामने सारीरिक महनत का काम करते गाधी को सर्म नहीं लगती थे एक बार उनके पास कॉलेज के कोई छात्र मिलने आये उनको अंग्रेजी भासा के अपने ग्यान का वड़ा गर्व था गाधी से बादचीत के अंतमे में बोले बापू यदि में आपकी कोई सेवा कर सकूँ तो कृपया मुझे अवस बताएं उन्हें आशा थे कि बापू उन्हें कुछ लिखने पढ़ने का काम देंगे गाधी ने उनके मान की बात ताड़ ली और बोले गाधी जी ने उनके मन की बात ताड़ ली अर्थात उनके मन में क्या चल रहा था वैसे मज़ गए और बोले अगर आपके पास समय हो तो इस थाली के यहूं बीन डालिये आगंतुक बड़ी मुश्किल में पड़ गए लेकिन अब तो कोई चारा नहीं था एक घंटे तक यहूं बीनने के वाद वह ठक गए और गांधी से विदा मांग कर चल दिये आगे देखें बच्चों कुछ वरसों तक गांधी ने आस्रम के भंडार का काम समालने में मदद दी सवेरे की प्रार्थना के बाद वह रसोंई घर में जाकर सब्जीयां छेलते थे रसोंई घर या भंडारे में अगर वह कहीं गंदगी या मकडी का जाला देख पाते थे तो अपने साथियों को आड़े हाथों लेते उन्हें सब्जी फल और अनाज के पौश्टिक गुणों का ग्यान था एक वार एक आस्रम वासी ने बिना धोय आलू काट दिये गांधे ने उसे समझाया कि आलू और नीवू को बिना धोय नहीं काटना चाहिए एक वार एक आस्रम वासी को कुछ ऐसे केले दिये गए जिनके छिलकों पर काले चक्ते पड़ गए थे अर्थात्वे केले काले रंग के दाने पड़ गए थे उसने बहुत बुरा माना तब गांधी ने उसे समझाया कि ये जल्दी पच जाते हैं और तुम्हें खास तोर पर इसलिए दिये गए हैं कि तम्हारा हाजमा कमजूर है गांधी आस्रम वासीयों को अक्सर स्वयम भोजन परोस्ते थे गांधी आस्रम वासीयों को अक्सर स्वयम ही भोजन परोस्ते थे इस कारण में बेचारे बिस्वाद उबली हुई चीजों के विरुद कुछ कह भी नहीं पाते थे दक्षिन अफ्रीका की एक जेल में वैस्तायकडों कैदियों को दिन में दो बार भोजन परोसने का कारे भी कर चुके थे कहने का तात्वर यह हुआ बच्चों कि गांधी जी कोई भी कारे करने में सर्मन ही मैसूस करते थे किसी को खिलाना हुआ किसी की सेवा करना हुआ यह सब कारिवस्वयम करते थे नहीं संकोच हो करके किसी प्रकार की उनको सर्मिंदगी नहीं थी आस्रम का एक नियम यह था कि सब लोग अपने वरतन खुद साफ करें रसोई के वरतन वारी वारी से कुछ लोग दलवांत करद होते थे एक दिन गांधी ने बड़े बड़े पतीलों को खुद साफ करने का काम अपने उपर लिया इन पतीलों की पेदी में खुब कालिक लगी थे राख भरे हाथों से वह एक पतीले को खुब जोर जोर से रगड़ने में लगे हुए थे कि तभी कस्तूर्बा वहां आ गई उन्होंने पतीले को पकड़ लिया और बोली यह काम आपका नहीं है इसे करने को और बहुत से लोग है गांधी को लगा कि उनकी बात मान लेने में ही वो धिमानी है और वह चुप चाप कस्तूर्बा को उन बरतनों की सफाई और वह चुप चाप कस्तूर्बा कोन बरतनों की सफाई का कारेवाल दे दिये और दे करके चले आए बरतन एकदम चमकते नहूं तब तक गाधी को संतोस नहीं होता था एक बार जेल में उनको जो मददगार दिया गया था उसके काम से असंतुष्ट होकर उन्होंने बताया था कि वह खुद कैसे लोहे के बरतनों को भी माज़ कर चादी सा चमका सकते थे जब आस्रम का निर्मान हो रहा था उस समय वहां आने वाले कुछ महमानों को तंबूओं में सोना पड़ता था एक नवागत को पता नहीं था कि अपना विश्टर कहा रखना चाहिए इसलिए उसने विश्टर को लपेट कर रख दिया और यह पता लगाने गया कि उसे कहा रखना है लौटते समय उसने देखा कि गाधी खुद उसका विस्तर कंधे पर उठाए रखने चले जा रहे हैं आस्तरम के लिए बाहर बने कुईय से पानी खीचने का काम भी वह रोज करते थे अर्थात वह कुईय से पानी रोज निकालते थे एक दिन गाधी कुछ अस्वस्थ थे अर्थात बीमार हो गए और चक्की पर आटा पीषने के काम में हिस्सा बटा चुके थे उनके एक साथे निहुने थकावट से बचाने के लिए अन्यास्तरम वासियों की सहायता से सभी बड़े बड़े बरत्रों में पानी भर डाला गाधी को एह बात पसंद नहीं आई मन में कुछ ठेस भी लगी उन्होंने बच्चों के नहाने का एक टब उठा लिया और कुएं से उसमें पानी भर कर टब को सिर पर उठा कर आस्रम में ले आए बेचारे कारे करता को बहुत पच्चतावा हुआ तो इस तरह से बच्चों हमारा यह भाग यहीं पर संपोर्ण हुआ धन्यवाद